स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर तो आज हम आपके साथ ढोकले के साथ खाने वाली गूर और इमली की चटनी की रेशेपी आपके साथ सेर करने जा रही हूँ तो सबसे पहले हमने इमली लिया है इसे गरम पानी में भिगो के रख दिया है अब हम इसमें गूर डालेंगे इमली से थोड़ा ज्यादा गूर डालेंगे ताकि इसका खट्टा मिठा का टेस्ट एकदम बराबर में हो अगर हम गूर कम डालेंगे तो चटनी खट्टा लगेगा खाने में इसलिए मात्रा देख के डालें इसे हम चम्मत से मिला के लिक्विट जैसा बना देंगे तो देखिए हमारा गूर और इमली अच्छे से मैस हो किया है अब हम इसे चलनी में छान लेंगे कर देखिए हमारा चटनी बन चुका है माक और मिर्ची पॉडर डालके मिलाएं और उसके साथ खाएं बहुत टेस्टी लगेंगे खाने में अगर आपको हमारा रेशिपी पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल में आने के लिए धन्यवाद